नमस्ते बच्चों, Hindi कक्षा में आपका स्वागत है। ग्रेड पाँच। प्यारे छात्रों, आज का पाठ है वचन, पुल्लिंग शब्द विभक्ति सहित बहुवचन। आज के पाठ का उद्देश्य बहुवचन के नियमों का बोध कराना, विभक्ति सहित पुल्लिंग अकारांत तथा आकारांत शब्दों का बहुवचन रूप सिखाना। पुल्लिंग शब्दों के विभक्ति सहित बहुवचन करने से पहले चलिए एक कहानी पढ़ते हैं। कहानी का शीर्षक है मूर्ख कबूतर। मूर्ख कबूतर। अवसर पाते ही एक बाज अक्सर कबूतरों के झुंड पर झपटता था। कबूतरों का झुंड हमेशा उसकी पकड़ से बच निकलता था। सारे कबूतर उस बाज से भयभीत रहते थे और उसके आक्रमण से बचने के लिए सतर्क रहते थे। बाज काफी दिनों से उन पर नजर गड़ाए था। उसने एक योजना बनाई और कबूतरों के पास जाकर बोला, इस तरह से डर डर कर जीने से क्या लाभ? इससे अच्छा तो यही है कि तुम लोग मुझे अपना राजा बना दो, ताकि मैं हर तरह के संकट से तुम लोगों की रक्षा कर सकूं। कबूतरों को यह बात पसंद आई। उन्हें लगा कि बाज उनकी भलाई चाहता है।
उन्होंने बाज को अपना राजा बना दिया। राजा बनते ही चालाक बाज ने एक एक कबूतर को अलग से बुलाकर खाना शुरू कर दिया। मूर्ख कबूतर उसकी चालाकी को नहीं समझ पाए। कबूतरों के दिनों से लोगों की इन शब्दों के साथ विभक्तियाँ जोड़ी गई है। चूँकि ये शब्द बहुवचन में थे तो विभक्ति के आने से इनके रूप में बदलाव आया है। जैसे कबूतर के बना कबूतरों के। अब छात्रों, हम पुल्लिंग शब्दों के विभक्ति सहित बहुवचन रूप को देखेंगे। अकारांत पुल्लिंग शब्द। पुल्लिंग अकारांत शब्दों के साथ विभक्ति आने पर ओ जोड़ा जाता है। जैसे कि पहला उदाहरण, एक खेत में बन जाता है बहुत खेतों में। उसी तरह एक चित्र से बन जाता है आठ चित्रों से। अकारांत पुल्लिंग शब्द विभक्ति सहित बहुवचन। एक दिन में बन जाता है सात दिनों में। यहाँ पर ओ जोड़ा गया है। उसी तरह एक मित्र ने बन जाता है दस मित्रों ने। एक फूल से बहुत फूलों से। एक पेड़ के बीस पेड़ों के। एक पत्र को तीन पत्रों को। आकारांत पुल्लिंग शब्द। पुल्लिंग आकारांत शब्दों के साथ विभक्ति आने पर ओ या ओ जोड़ा जाता है। जैसे उदाहरण, एक घोड़े की बन जाता है तीन घोड़ों की। एक कछुए के बन जाता है चार कछुओं के।
एक तौलिए से बन जाता है सात तौलियों से। आकारांत पुल्लिंग शब्द विभक्ति सहित बहुवचन। एक बेटे ने दो बेटों ने, यहाँ पर ए निकालकर ओ जोड़ा गया है। इसी तरह एक लड़के की तीस लड़कों की, एक लोटे में आठ लोटों में, एक केले के पाँच केलों के। आकारांत पुल्लिंग शब्द विभक्ति सहित बहुवचन। एक कछुए को दो कछुओं को, एक मछुए ने तीस मछुओं ने, एक कौवे के आठ कौवों के, एक बटुए में पाँच बटुओं में, एक केंचुए से छह केंचुओं से। कुछ अन्य आकारांत पुल्लिंग शब्दों के विभक्ति सहित बहुवचन को देखते हैं। यकारांत पुल्लिंग शब्द विभक्ति सहित बहुवचन। एक पहिए को दो पहियों को, एक तकिए पर तीस तकियों पर, एक रसोइये ने आठ रसोइयों ने, एक बहेलिये की पाँच बहेलियों की, एक भेड़िए के छह भेड़ियों के। अच्छा छात्रों, अब तो पुल्लिंग शब्दों का विभक्ति सहित बहुवचन जान चुके हो। इन नियमों को याद रखना। चलिए इसी पर आधारित कुछ अभ्यास कार्य करेंगे। सही शब्द चुनकर लिखिए। पहला वाक्य, रवि ने घर के टीन को खूब सजाया। कमरे, कमरा, कमरों, कमरों।
दूसरा प्रश्न, पांचवी कक्षा के दो ने गीत गाया। छात्राओं, छात्र, छात्राएँ, छात्रों। तीसरा वाक्य, मेरे के पिताजी पाठशाला आए थे। मित्रों, मित्र, सहेलियों, सहेली। छात्रों, मैं आपको थोड़ा समय दे रही हूँ, इन वाक्यों को अपनी कॉपी में लिख दीजिए। आज की पहेली, अगर नाक पर चढ़ जाऊँ, कान पकड़कर तुम्हें पढ़ाऊं, बोलो तो मैं क्या हूँ? सोचो तो। उत्तर है चश्मा, या उसको ऐनक भी कहते हैं। याद रखिए छात्रों, मोबाइल फोन पर अधिक खेलने से आँखें कमजोर हो सकती है और चश्मा भी लग सकता है। तो छात्रों, मोबाइल फोन पर कम समय बिताना। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।